Hello guys, welcome back to my channel. I hope you all doing well in your life. जैसा कि आज मैं आपके लिए haldi ceremony में पहनने के लिए डिफरेंट स्टाइल के सूट और ड्रेसेस के डिज़ाइंस लेकर आई हूँ। I hope आप सबको बहुत अच्छे लगेंगे वो। तो आजकल वेडिंग सीज़न चल रहा है और अब के जो अब जो हमारा ज़माना उसमें haldi जैसे फंक्शन को बहुत ही बड़े लेवल पर सेलिब्रेट किया जाता है। लोग बहुत ही सुंदर सुंदर outfit पहनते हैं, बहुत ही सुंदर सुंदर डेकोरेशन की जाती है, उसे बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है। कहीं कहीं पर छोटी सी रस्म निभाई जाती है, बट ज़्यादातर अब जो है haldi ceremony को बहुत ही अच्छे से सेलिब्रेट किया जाता है। तो उसी के लिए मैं आज आपके लिए बहुत ही अच्छे, बहुत ही सुंदर ड्रेसेस लेकर आई हूँ। आप इन्हें ज़रूर ट्राई करें, आपको ये बहुत ही अच्छा और बेहतर एक सुंदर लुक क्रिएट करके देंगे ये वाली ड्रेसेस जो मैं आपके लिए लेके आई हूँ। तो जैसे कि होता है कि अगर हम हमारी घर में या हमारे घर में किसी की haldi है तो हम जो है कुछ लोग उसमें सिंपल outfit प्रेफर प्रेफर करते हैं, सिंपल outfit पहनना, जैसे haldi function में, mehndi function में। तो जैसे haldi में अगर हम लोग सिंपल outfit प्रेफरेंस कर रहे हैं, जैसे मान लीजिए सिंपल सूट आप पहन रहे हैं, तो आपको उसमें जो है ज्वेलरी जो है या तो आर्टिफिशियल अगर आप ज्वेलरी पहनना पसंद करते हैं तो आपको उसमें हमेशा जो आर्टिफिशियल ज्वेलरी है वो थोड़ी सी हैवी पहननी चाहिए, जिससे क्या होता है आपके सूट को वो एक अच्छा लुक दे देते हैं। ज्वेलरी जो होती है एक वो अच्छा लुक दे देती है, क्योंकि अगर आपका सूट कितना भी सिंपल हो पर ज्वेलरी से आपका लुक बहुत ही अच्छा आ जाता है। और अगर आप बहुत ब्राइट, बहुत कलरफुल मेकअप करेंगे तो वो आपके पूरे outfit को एक अलग ही लुक दे देगा। और अगर आप आर्टिफिशियल ज्वेलरी पहनना नहीं पसंद करते हैं तो आजकल तो वैसे भी haldi में लोग फ्लावर की बनी ज्वेलरी को ही प्रेफरेंस देते हैं, तो आप जो है फ्लावर की बनी ज्वेलरी को भी बहुत ही अच्छे से कैरी कर सकते हैं, जो आपको बहुत ही एक एलिगेंट लुक देगा। अगर आपको ये चाहिए कि आपको किस तरह के डिज़ाइंस बनाने चाहिए haldi के लिए फ्लावर के ज्वेलरी, तो आप मेरे को कमेंट बॉक्स में बताइए, मैं आपके लिए जो है उसकी भी वीडियो लेके आऊँगी। और अगर जैसे कुछ लोग होते हैं, कुछ लोग तो सिंपल पहनना पहनना पसंद करते हैं, बट कुछ लोगों को हैवी outfit पहनना अच्छा लगता है। तो अगर आप हैवी outfit पहन रहे हैं तो आप प्लीज़ उसमें हैवी ज्वेलरी को ना कैरी करें, क्योंकि वो हैवी ज्वेलरी, हैवी outfit बहुत ही एक अच्छा लुक नहीं देता है, तो आपको हैवी हैवी मैच नहीं होता है। तो अगर अगर आप हैवी outfit पहन रहे हैं तो आप उसमें प्लीज़ फ्लावर की बनी ही ज्वेलरी ही कैरी करिए, आप उसमें आर्टिफिशियल को एक नेगलेक्ट ही करिए। अगर आपको आर्टिफिशियल पहनना पसंद है तो आप उसमें लाइट जो थोड़ा सा हैवी ना हो वैसी ज्वेलरी पहनना पसंद करें, वो आपको बहुत ही अच्छा लुक देगा। आप इन सब बातों का हमें हमेशा ध्यान रखना चाहिए, अपने outfit के हिसाब से, ज्वेलरी outfit के हिसाब से मेकअप करना चाहिए। और जैसे कि लोग haldi में येलो कलर पहनना पसंद करते हैं तो आप उसके साथ येलो के साथ आप येलो अगर आपको टॉप अच्छा लग रहा है तो उसके नीचे वाइट आप लहंगा बना सकते हैं या पिंक लहंगा बना सकते हैं। तो हमेशा जो है कलर को कंट्रास्ट में रखा करिए। कुछ लोग होते हैं कि येलो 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 पूरा, तो एक थोड़ा हमें वाइब्रेंट लुक देता है। ये जो कलरफुल चीज़ होती है बहुत ही आपको बहुत ही एलिगेंट बनाता है, बहुत ही अच्छा सुंदर लुक क्रिएट करके देता है। और जो मेकअप होना चाहिए आप लोगों का, वो मेकअप को भी आप हमेशा ब्राइट और कलरफुल ही कीजिए haldi ceremony में, क्योंकि ब्राइट और कलरफुल मेकअप हमें बहुत ही अच्छा लुक देता है। तो हमें, हम सबको मेकअप पे ज़्यादा ध्यान देना चाहिए। एंड I hope आपको मेरी बताई हुई सारी चीज़ें बहुत अच्छी लगी हों। आप प्लीज़ मेरी वीडियोस को लाइक करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। आगे आने वाली वीडियोस में मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन लेके आने वाली हूँ। तो अगर आपको किसी पर्टिकुलर चीज़ पे वीडियोस चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, मैं आपके लिए ज़रूर लेके आऊँगी वीडियोस। तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू.